स्वागत है आपका स्थेटी वित्मेट पर फ्रेंट्स जो है तो आरारबी यंटी पीसी के इग्याम से रिलेटेट एक अपडेट आई जो कि आपके जो है तो हिंदुस्तान टाइम्स के जो है तो नियूश पेपर पर आई मैं आपको इस वीडियो में बताने वालाओं को वह और उसका जो आपको कुछी रिफंड में फीस मिलेगा बोव डिफंडेवल फीस हुए तो कब तक आएगी और किन किन स्टूडेंटों को मिलेगा और किन स्टूडेंटों को नहीं मिलेगा आप देख सकते हैं आरारवी अंटी पीसी 15 दिसंबर से शुरू होगी परिच्छा जो उमीदवार आरारवी अंटी पीसी परिच्छा में सामिल होते हैं उन्हें आवेदन फान भनने के दवरान संप्मिट की गई फीस रिफंड कर दी जाएगी यहां पर यह चीज आपको बताएगी तिसको मै आपको देखकर बताता हूं क्या का इंफर्मेशन आई है आरारवी अंटी पीसी परिच्छा 15 दिसंबर से शुरू होगी परिच्छा के लिए दो कडोर के करीब उमीदवारों ने रजिस्टेशन किया है रेल्वे भरती बोर्ड आरारवी ने कहा हाली में उमीदवारों के उनके एप्लीकेसर स्टेटस की जानकारी जारी की है बता दें कि उमीदवारों के आवेदन फार्म स्विकार कर लिये गए हैं वहीं परिच्छा के लिए उपश्तित होंगे आरारवी जल्द ही परिच्छा का पूरा सेडूल जारी करेगा यहां उमीद की जारे के परिच्छा में एक से अधिक सिफ्ट होंगी आरारवी एंटी पीसी एडिमिट कार्ड भी जल्द ही जारी किया जाएगा वहीं एडिमिट कार्ड जारी करने से पहले परिच्छा के अंदर तारिक के बारे में पहले ही बता दिये यह आपके लिए बहुत ही इंपोर्टन डेटा बर्द के लिए आपको वहाँ पर जरूरत होगी बताएगे कि आप एंटी फीसी के लिए आप जो है तो रजिस्टेशन नंबर और आप डेटा बर्द है तो आप वहाँ पर प्राप्द का सकते हैं जो उमीदवार एंटी पीसी में सामिल होते हैं उन्हें आवेदर बनने के दावरां सम्मिट की गई फीस रिफंड कर दी जाएगी महिला तांज जेंडर एक्स सर्विसमें इस्टी अलप संक्षा का और आर्थी रूप से पिछले वड़ के उमीदवारों को पूरा रिफंड किया जाएगा यह जो कुछ कटेगरी यहां पर नाम दी गए उन प्रिफ्ष डा तो प्राळों सर्वी एंगए माया पास्तित बाएं के अप उमीदवार पेरी टाम सोफ्टे स्पूर प्रे। टेस्ट है यहां पर जो है तो computer आधारी तूप यहां पर जो इंपोर्टेंट आपके चीजे थी प्रेंट समय बता दिया इंपोर्टन चीजे के वो लिया ही थी आपका जो करते समय अप्लाई किये थी जिनका 500 रुपई जमा किये थे उन्हें 400 रुपई रिफंड किया जाएगा और महिला आलप संक्षा इस्टी असी इन्हें जो है तो उनका पूरा फिस रिफंड किया जाएगा इसी तरह से लेटेस्ट अब्रेट के साथ आप बेलकुल स्टेडी व मैट मैं